महा आस्मानी परमग्यान शिवर क्यों करें? आईए कुछ सत्य साधकों द्वारा जानें कि इस शिवर का उनके जीवन में क्या लाव हुआ? मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ कि मेरी लाइफ ने अब यू टर्न लिया है उसका पत्यक्ष प्रमान मेरी पत्नी यहां पर पैठी हुई है वो बता सकती है क्योंकि पिछले दो महिनों में उसने यह कहा है कि पिछले 27 वरशों में में जो में चैंज नहीं देखा वो अभी दो महिनों में में देख रही है में अध्यातमिक उस्तों का अध्यन करता था, लेकिन वो भी इसलिए करता था कि कहीं कोई अध्रस्टान पुलू, किसी को सुना दू, मेरे हंकार को तोड़ा सा कुछ मुल्य मिल जाए. लेकिन एक दिन, एक विचार ऐसा आप ने भेजा, कि मेरे मन में विचार आया कि अगर ये द्रिष्टान सुनाने के बजाय, कोई एक द्रिष्टान पे, कोई एक चीज पे मैंने अगर अपने जीवन में उतार ली होती, तो मेरा जीवन जो है, धन्य हो जाता, वो विचार आपकी शरण में मुझे खीच के लिए आया है, ध्यान मेडिटेशन का अट्रेक्शन था ध्यान की बहुत सारी ट्रीक्स मैंने करके देखी, किताबे बढ़के बहुत कुछ प्रयोक करके देखे मैंने, पॉजिटिव एटुटेट के थे तो मैं सक्सेस होता था अगर कुछ निगिटु हुआ तो मजे रात रात निद ने आती थी भोग नहीं लगती थी परेशान हो जाता था फिर कुछ किया कुछ छोड़ देखे बहुत सारे बहुत सारे करके छोड़ दे मैंने लेकिन कोई गाइडेंस करने वाला नहीं था मेरा अच्छा दोस्त है वह याग भी शिविर कर चुका है वह भला तो बहुत डेंजर जोंचे गुदर राव तो एक काम कर वह शिविर कर ले तो मैंने निशब्द समवाद 111 सवाल संपूर्न ध्यान विचार नियम यह किताबे मैं पढ़ चुका था यह आने के बाद आपके सब प्रवचन सुने मैंने काफी पीतक किताबे पड़ी काफी प्रयोग के अजिवे गोरे प्रयोग लेकिन यहां सब प्रवचन सुने मैंने तो सब प्रवचन मेरी तयारी कर लेने वाले थे मुझको क्या करना है क्या बदलना है मन क्या है मनों पे नियंतर्म कैसा करना है, वो सब आपके प्रहोचोन में से मेरी तैयारी बन गई, तैयारी बनने के बाद ध्यान धिलिद्रिस हो गया, मैंने पहली बार ध्यान की बाद शान्ति का अनुवग गया, हैपी तॉट्स, थैंक्स महा आस्मानी परमग्यान शिविर, मनन आश्रम पर आयोजित किया जाता है, इस पांच दिवसिय शिविर में, खोजी केवल सत्य श्रवन द्वारा आत्मसाक्षातकार की मन्जिल तक पहुँचता है, स्वानुभव की इस यात्रा में, खोजी को मैं कौन हूँ, इस पृत्वी पर क्यूं आया हूँ, मोक्ष यने क्या, क्या मोक्ष इसी जीवन में संभव है, इन सवालों के जवाब अनुभव से प्राप्त होते हैं, सरश्री बहुत ही सीधे और सरल शब्दों में, आज की भाशा में अंतिम सत्य को उजागर करते हैं, इस शिविर में अपना स्थान आरक्षित करने के लिए और अधिक जानकरी के लिए दिये गए फोन नंबर पर संपर्क करें।